Namskar Dosto, मैं संजीत और आप देख रहे हैं Digital Express. Premiere pro के इस पार्ट में आज हम सीखेंगे कैसे हम premiere pro के अंदर Basic Editing को शुरू कर सकते हैं। Basic Editing में आज हम सीखेंगे कैसे हम हमारे फुटेज को Organise करेंगे, Organise करने के बाद कैसे हम हमारे मीडिया लाइब्रेरी में फुटेज को इंपोर्ट कर पाएंगे, मीडिया लाइब्रेरी से कैसे हम हमारे टाइमलाइन पे फुटेज को लाएंगे, इसके बाद अनवांटेड पोर्शन को, अनवांटेड वीडियो के पोर्शन को कैसे हम ट्रिम करके डिलीट कर सकते हैं, वीडियो का जो मेन साउंड है उसको कैसे अनलिंक करके डिलीट करेंगे और हमारे वॉइस ओवर साउंड को हमारे मेन वीडियो के अंदर लाके कैसे सिंक्रोनाइज करेंगे, कैसे टेक्स्ट को ऐड करेंगे, वीडियो के ऊपर वीडियो कैसे ऐड करेंगे, ये सारे चीज़ जो है आज हम इस क्लास के अंदर बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। अगर आपने मेरे चैनल Digital Express को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर देना, क्योंकि इस तरह के ढेर सारे वीडियो आपको इस चैनल के अंदर मिल जाएगा और आने वाले समय पे भी मिलता रहेगा। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। एडिटिंग शुरू करने से पहले हम हमारे जो फुटेज है उसको अलग-अलग फोल्डर में उसको अरेंज कर लेंगे। जैसे हम हमारे वीडियो फुटेज को वीडियो वाले एक फोल्डर में डाल देंगे, ऑडियो को ऑडियो में और इमेज को इमेज फोल्डर में डाल के बाहर ही Organise कर लेंगे। हम premiere pro के अंदर भी जो हमारा प्रोजेक्ट एरिया है, प्रोजेक्ट मीडिया एरिया है, वहाँ पे भी हम न्यू बिन आइकन पे क्लिक करके फोल्डर बना सकते हैं और हमारे इमेज को इंपोर्ट करके यहाँ पे अलग-अलग फोल्डर में डाल सकते हैं। मेरा रिकमेंडेशन ये होगा कि आप बाहर ही अरेंज कर लीजिए और सारे फोल्डर को यहाँ पे इंपोर्ट कर लीजिए। तो मैंने ऑलरेडी कुछ फोल्डर को, कुछ ऑडियो वीडियो, कुछ इमेज फोल्डर को बाहर ही अरेंज करके रखा हुआ है। मैं वहाँ पे उस फोल्डर में जाके सारे फोल्डर को यहाँ पे इंपोर्ट कर लूँगा। ड्रैग एंड ड्रॉप ऑप्शन मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा। ऐसे तो इंपोर्ट करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन है। मैं उम्मीद करता हूँ आपने मेरे पहले वाले सारे वीडियो देख लिए होंगे और वहाँ पे जाके आपने सारे सीख लिए होंगे कैसे हम हमारे वीडियो को, फुटेज को यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कुछ फोल्डर को ऑलरेडी बना के रखा है। ऑडियो, इमेज और वीडियो वाले फोल्डर में कुछ ऑडियो, वीडियो, इमेज है। सारे फोल्डर को मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके ड्रैग करके हमारे जो premiere pro का जो मीडिया लाइब्रेरी है वहाँ पे मैं ड्रॉप कर दूंगा। ड्रॉप करती है सारे इमेज जो है फोल्डर वाइज मेरे इस एरिया पे इंपोर्ट हो जाएगा। हम यहाँ पे ऑडियो पे क्लिक करेंगे, देखेंगे सारे ऑडियो फाइल एक फोल्डर में अरेंज है और इमेज वाले इमेज में है और हमारे जो वीडियो वाला फुटेज है वीडियो वाले फोल्डर में हमने रख दिया है। तो अभी हमारा काम होगा इस फुटेज को हमारे टाइमलाइन पे लेके आना। लेकिन टाइमलाइन पे लाने से पहले हमने जो हमारा पहला वाला वीडियो है, हमने ये देखा है कि हमें सीक्वेंस क्रिएट करना होता है। अगर आपको पता है कि आपका वीडियो का क्वालिटी, किस क्वालिटी का वीडियो आपने बनाया है, शूट किया है, तो आपको हो सकता है कि यहाँ पे सीक्वेंस क्रिएट करने का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि आपको सीक्वेंस, आपके वीडियो का जो क्वालिटी है उसको इंक्रीज़ करना है, इम्प्रूव करना है, तो आप सीक्वेंस यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो उस सीक्वेंस के हिसाब से आप अपने वीडियो को एडिट कर सकते हैं।
लेकिन अगर आपको पता है कि आपका वीडियो का क्वालिटी क्या है तो आपको यहाँ पे सीक्वेंस क्रिएट करने का ज़रूरत नहीं है। आप जैसे ही आपके वीडियो फाइल को आपके जो टाइमलाइन एरिया पे ड्रॉप कर देंगे, ऑटोमेटिक premiere pro जो है एक सीक्वेंस उस वीडियो का मिलता जुलता एक सीक्वेंस क्रिएट कर देगा। आप वहाँ पे आपका वीडियो को एडिट कर सकते हो। बाद में अगर आप चाहो तो उस सीक्वेंस को मॉडिफाई भी कर सकते हो। तो सबसे पहले हम यहाँ पे काम करेंगे, हम हमारे वीडियो को हमारे टाइमलाइन पे ड्रॉप कर देंगे। तो हम कोई एक वीडियो को यहाँ पे ले लेते हैं। यहाँ पे मैं एक वीडियो को यहाँ पे ड्रॉप कर देता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे ड्रॉप कर दूंगा, आप देखेंगे जो premiere pro है ऑटोमेटिक एक सीक्वेंस क्रिएट कर दिया है। जो सीक्वेंस वन है यहाँ पे हम देख पाते हैं कि सीक्वेंस का आइकन यहाँ पे आ गया है। अभी हम शुरू करेंगे कैसे हम हमारे वीडियो को एडिट कर सकते हैं। वीडियो के अंदर जो अनवांटेड पोर्शन होता है, जो आपको नहीं चाहिए, उसको हम कैसे ट्रिम करके डिलीट कर सकते हैं। जो हमारा टाइमलाइन है उसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं। ये जो हमारा फुटेज है, इस फुटेज को अगर आपको जूम करना है तो हम शॉर्टकट की प्लस बटन को प्रेस करके इसको जूम कर सकते हैं। ये स्लाइडर है, इसको भी मूव करके हम जूम कर सकते हैं। हम यहाँ पे इस स्लाइडर को ऊपर नीचे करके भी हमारे लेयर है, लेयर के हाइट को हम बड़ा कर सकते हैं। हमारे वीडियो के जहाँ पे साउंड नहीं है उस पोर्शन को हमें एडिट करना है, ट्रिम करके डिलीट करना है। तो सबसे पहले हमारा काम होगा सिलेक्शन टूल। हम जानते हैं सिलेक्शन टूल पे क्लिक करके हम हमारे फुटेज को सिलेक्ट कर लेंगे और हमारा जो प्ले हेड है उस एरिया पे लेके जाएंगे जहाँ पे हमें ट्रिम करना है, ट्रिम करके उसको डिलीट करना है। तो हम इसको और जूम कर सकते हैं। हम यहाँ पे सीक्वेंस जो हमारा सेक्शन होता है, ये वाला सीक्वेंस सेक्शन, प्रीवियस वीडियो में हम सीक्वेंस जो एरिया है वहाँ पे कैसे वीडियो एडिट करके टाइमलाइन पे लेके आते हैं, हमने डिटेल्स में बात कर लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में दिए गए लिंक को क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम डायरेक्टली हम हमारे फुटेज को टाइमलाइन पे लेके आ गए थे और यहाँ पे हम हमारे वीडियो को एडिट करने वाले हैं। हम हमारे प्लेहेड को उस एरिया में लेके आएंगे जहाँ से हमें स्प्लिट करना है। स्प्लिट करने के बाद हम ट्रिम जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो शॉर्टकट के हम सी को भी प्रेस कर सकते हैं। सी को प्रेस करने के बाद हमारे सामने ये जो आइकन हमें दिखाई दे रहा है वो आ जाएगा। हम जो प्लेहेड का एरिया है वहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक इस एरिया पे ये स्प्लिट कर देंगे। तो हम देखेंगे ऑटोमेटिक इस एरिया पे ये स्प्लिट कर दिया है। हम देखेंगे यहाँ पे हमारा जो वीडियो है लिंक है, इसलिए जो ऑडियो या वीडियो जो दो लेयर है दोनों सेक्शन में ये स्प्लिट कर दिया है। तो अभी हम यहाँ से कहाँ तक हमें स्प्लिट करना है, हमें यहाँ से यहाँ तक स्प्लिट करना है मान लीजिए। तो हम इस एरिया पे दोबारा इसको क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे ये जो पोर्शन है हमारा स्प्लिट हो गया। अभी हमें सिलेक्शन बटन को क्लिक करके वी बटन को क्लिक करके हम सिलेक्शन बटन पे जा सकते हैं। करने के बाद इस पोर्शन को हम सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम डायरेक्ट डिलीट बटन को प्रेस करेंगे तो ये जो पोर्शन है हमें यहाँ से डिलीट मिल जाएगा, डिलीट हो जाएगा। लेकिन अभी हमें क्या करना है, अभी हमें ये देखना है ये जो हमारे ब्लैंक एरिया है उसको कैसे हम डिलीट करेंगे। तो डिलीट करने के लिए हम उस ब्लैंक पोर्शन में माउस बटन से क्लिक करेंगे तो व्हाइट वाला पोर्शन यहाँ पे दिखाई देगा। इसके बाद हम डायरेक्ट डिलीट बटन को प्रेस करेंगे तो दोनों पोर्शन आपस में मर्ज हो जाएगा। अंडू कर देता हूँ, नहीं तो मैं इस एरिया पे क्लिक करके माउस बटन से क्लिक करके राइट बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे रिपल डिलीट का ऑप्शन हमें मिल जाएगा। इसको क्लिक करेंगे तो भी हमारा जो राइट वाला फुटेज है वो लेफ्ट वाले फुटेज के साथ मर्ज हो जाएगा। तो ये है कि हम अलग-अलग जगह पे जो रेजर टूल है उसको यूज़ करके हमारे फुटेज को, जो अनवांटेड फुटेज है उसको डिलीट कर सकते हैं। हम हमारे प्लेहेड को यहाँ पे ले आएंगे क्योंकि यहाँ पे कोई फुटेज, कोई साउंड हमें देखने को नहीं मिल रहा है, तो हम हमारे प्लेहेड को इस एरिया में लेके आएंगे। रेजर टूल को क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो फुटेज है यहाँ पे स्प्लिट हो जाएगा। प्ले हेड को हमारे उस पोर्शन में लेके आएंगे जहाँ तक हमें ये स्प्लिट करना है। वहाँ पे हम दोबारा यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो फुटेज है इस एरिया पे स्प्लिट हो जाएगा। इसके बाद हम सिलेक्शन टूल है, सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करके हम इस एरिया को सिलेक्ट करेंगे, करके डिलीट बटन को प्रेस करेंगे तो हमारा डिलीट हो जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करके राइट बटन प्रेस करके रिपल डिलीट करेंगे तो ये वाला पोर्शन जो है लेफ्ट वाले फुटेज के साथ यहाँ पे मर्ज हो जाएगा। यहाँ पे और एक बात है, हम देखेंगे हमारे वीडियो के शुरू में एक यहाँ पे ट्रायंगल दिखाई दे रहा है। इसका मीनिंग यह है कि अगर ट्रायंगल दिखाई दे रहा है, इसका मीनिंग यह है कि यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड में कोई भी फुटेज नहीं है। अब हम देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हमने ट्रिम किया था, यहाँ पे कोई ट्रायंगल नहीं दिखाई दे रहा है, मीन्स इस फुटेज के राइट हैंड साइड में ट्रायंगल नहीं दिखाई दे रहा है, मीन्स इस फुटेज के राइट हैंड साइड में कुछ फुटेज था जो हमने ट्रिम करके निकाल दिया है। ऐसे ही इस फुटेज के लेफ्ट और राइट हैंड साइड में भी कोई ट्रायंगल हमें दिखाई नहीं दे रहा है। इसका मतलब ये होता है कि इसके लेफ्ट और राइट हैंड साइड में कुछ फुटेज था जो हमने ट्रिम करके डिलीट कर दिया है। ऐसे ही अगर हमें इस वीडियो फुटेज के लास्ट में देखेंगे हमें ट्रायंगल नज़र आएगा, राइट हैंड साइड में कोई फुटेज नहीं है। माउस बटन को यूज़ करके भी ये काम कर सकते हैं अगर हमारे वीडियो के शुरू में या लास्ट में अगर हमें ट्रिम करना है। जैसे ही हमारा माउस बटन को इस फुटेज के लास्ट में लेके आएंगे तो देखेंगे यहाँ पे एक रेड कलर का आइकन हमें दिखाई दे रहा है। अगर हमें राइट में कुछ बढ़ाना है जो हमने अभी ट्रिम कर दिया है उसको क्लिक करके हम उसको बढ़ा सकते हैं। देखेंगे जो हमने ट्रिम कर दिया दोबारा वापस आ गया है। अगर हमें इस पोर्शन को माउस बटन से ट्रिम करना है तो हमें इसको क्लिक करके लेफ्ट हैंड साइड में लेके आएंगे तो हमारा ये पोर्शन जो है यहाँ पे ट्रिम हो जाएगा। लेकिन बीच में अगर हमें स्प्लिट करके डिलीट करना है कोई भी फुटेज को तो हमें रेजर टूल को यूज़ करना पड़ेगा।
अभी हम देखेंगे कैसे हम हमारे दो फुटेज के बीच में ट्रांजिशन को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे पहले मैं एक बार हमारे वीडियो को प्ले करके देख लेते हैं। जो दो फुटेज के बीच में हम देखेंगे अचानक जो है हमारा जो फुटेज एक जार्क लेके ट्रांसफ़र हो रहा है पहले फुटेज से दूसरे फुटेज में। ऐसे हम आएंगे यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे एक हमें एक जार्क जैसा नज़र आ रहा है जो अच्छा नहीं लग रहा है। तो इस दो फुटेज के बीच में अगर हमें ट्रांजिशन इफेक्ट ऐड करना है तो हमें सबसे पहले इफेक्ट ऑप्शन में जाना है। इफेक्ट ऑप्शन में जाने के बाद हमें राइट हैंड साइड में जो इफेक्ट का पैनल है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हमें बहुत सारे इफेक्ट्स देखने को मिलेगा, प्रीसेट्स जो बहुत सारे हैं, audio effects, audio transition, video effects, video transition. तो अभी हम यहाँ पे वीडियो ट्रांजिशन को ऐड करने हैं दो फुटेज के बीच में। तो यहाँ पे वीडियो ट्रांजिशन के अंदर भी बहुत सारे हमें इफेक्ट्स देखने को मिल जाएगा, डिसॉल्व से, थ्री डी मोशन से। तो कोई भी एक ट्रांजिशन हम ऐड करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद कोई भी एक ट्रांजिशन को, जैसे क्यूब स्पिन है, उसको हम क्लिक करके हमारे दो फुटेज के बीच में ड्रॉप कर देंगे। हम साइड में भी ड्रॉप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं बीच में ड्रॉप कर देता हूँ। ड्रॉप करने के बाद हम देखेंगे जो हमारे दो फुटेज के बीच में जो पहले एक जार्क नज़र आ रहा था वो अब नहीं आएगा। हम इस ट्रांजिशन के जो टाइम है उसको भी हम चेंज कर सकते हैं। जैसे हम ट्रांजिशन के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमें एक ट्रांजिशन पैरामीटर्स चेंज करने का एक बॉक्स हमें यहाँ पे मिल जाएगा। ड्यूरेशन है, जो अलाइनमेंट है वह मिल जाएगा। हम मैनुअली भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। हम यहाँ पे मैनुअली क्लिक करके इसको कम ज़्यादा यहाँ पे कर सकते हैं। तो मैनुअली अच्छा है कि आप जल्दी से ये काम हो जाएगा, एडिटिंग हो जाएगा। तो हम प्ले करके वो देख लेते हैं। इस तरह का जो ट्रांजिशन इफेक्ट्स है हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो हम यहाँ पे देख लिया कैसे हम हमारे दो फुटेज के बीच में ट्रांजिशन इफेक्ट को ऐड कर सकते हैं। हम अभी देखेंगे कैसे हम जो वीडियो के साथ जो ऑडियो हमको नज़र आ रहा है, अगर वो ऑडियो सही नहीं है, आप वॉइस ओवर करके आपके साउंड को रिकॉर्ड किया है, तो उस केस में आप अपना जो वॉइस ओवर साउंड है उसको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। इसके लिए मैं इस फुटेज को यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ और दोबारा मैं उस फुटेज को यहाँ पे ड्रॉप कर देता हूँ। जैसे हम देख पा रहे हैं कि ये जो हमारा ऑडियो ऑडियो और वीडियो जो लिंक है, अगर हमें हमारे इस वीडियो का जो साउंड है उसको चेंज करके दूसरा वॉइस ओवर साउंड ऐड करना है तो हम कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सिंपल जो हमारा साउंड है, जो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी इंपोर्ट करके रखा हुआ है ऑडियो के अंदर, तो मैं यहाँ पे वॉइस ओवर का साउंड मैंने ऑलरेडी रिकॉर्ड करके रखा हुआ है। अब मान लीजिए मैं इस साउंड को सिंपली हमारे टाइमलाइन में जो हमारा ऑडियो का टाइमलाइन है वहाँ पे ड्रॉप कर दूंगा। अभी हमें देखना है जो हमारा वीडियो का जो साउंड है जहाँ पे है उसको कैसे हमारे वॉइस ओवर साउंड के साथ मैच करना है। इसका सिंपल प्रोसेस सिंपल प्रोसेस है कि हम जो ऑडियो का वेव है उस वेव को देख के उसको मैच कर सकते हैं।
इसका और ऑटोमेटिक प्रोसेस है जो हम एडवांस में जब जाएंगे वहाँ पे देखेंगे कैसे हम हमारे वीडियो के ऑडियो को हमारे वॉइस ओवर ऑडियो के साथ सिंक्रोनाइज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम सिंपल Basic Editing सीख रहे हैं तो हम जो सिंपल प्रोसेस है उसको हम देखेंगे। हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा जूम कर लेंगे। जूम करने के बाद जो हमारा वीडियो का ऑडियो है और जो हमारा वॉइस ओवर ऑडियो है उसका जो वेव है उसको, उस वेव को हम यहाँ पे मैच कर लेंगे। जो ऑडियो है उसको ऑडियो को थोड़ा लेफ्ट में मूव करेंगे तो देखेंगे ये जो हमारा वेव है इस वेव के साथ हमें थोड़ा जितना अच्छा मैच कर सकते हैं हम यहाँ पे कर लेंगे। अब देखेंगे हमारा जो फुटेज है, जो हमारा वॉइस ओवर फुटेज है, साउंड है, उसका साउंड जो है हमारे वीडियो के साउंड के साथ अभी मैच कर लिया है। मैच करने के बाद हम चाहे तो इस वीडियो का जो साउंड है उसको यहाँ पे म्यूट पे क्लिक करके म्यूट कर सकते हैं, नहीं तो हम हमारे वीडियो से इस साउंड को अनलिंक करके हम इसको डिलीट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे अगर म्यूट एम पे क्लिक करेंगे तो ये जो वीडियो का साउंड है ये म्यूट हो जाएगा। इसके साथ हमारा जो वॉइस ओवर साउंड है ये हमारे वीडियो के साथ आ जाएगा। अगर हमें हमारे वीडियो से इस ऑडियो को अनलिंक करना है तो हम जस्ट इस फुटेज के ऊपर क्लिक करके राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें अनलिंक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अनलिंक पे क्लिक करेंगे। अनलिंक पे क्लिक करते हमारा वीडियो और ऑडियो जो है दोनों अलग-अलग हो चुका है। हम चाहे तो यहाँ पे इस ऑडियो फुटेज को क्लिक करके डिलीट कर देंगे और ये जो ऑडियो है उसको हम ऊपर वाले लेयर में लेके आ सकते हैं और ना भी लाए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद हम इस जो म्यूट हमने कर लिया था उसको हम अनम्यूट कर देंगे। अभी हम बात करेंगे कैसे हम हमारे ओरिजिनल वीडियो के ऊपर और एक वीडियो ला के रख सकते हैं। तो इसके लिए हम एक दूसरा वीडियो यहाँ से ले लेते हैं। ये हमारा सेकेंड वीडियो है। यहाँ पे हम इस वीडियो को हमारे कोई भी लेयर पे रख देते हैं। रखने के बाद हम देखेंगे जो हमारा जो ऊपर वाले लेयर का जो वीडियो है वही हमारे प्रीव्यू एरिया में दिखाई दे रहा है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम इस फुटेज को जो अभी हमने लाया है उसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एडिटिंग टूल में जाएंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम इफेक्ट में जाएंगे। इफेक्ट में जाने के बाद हमें यहाँ पे इस फुटेज के रिगार्डिंग सारे जो इफेक्ट्स है यहाँ पे नज़र आ जाएगा। इफेक्ट्स कंट्रोल का सारे पैरामीटर्स हमें यहाँ पे दिखाई देगा। सबसे पहला जो है पोजीशन, अगर हमें इस फुटेज को पोजीशन चेंज करना है तो हम यहाँ पे कर सकते हैं। लेफ्ट, राइट, टॉप, बॉटम या स्केल। स्केल को अगर चेंज करना है तो हम यहाँ पे कर सकते हैं। क्योंकि हमने इस फुटेज को हमारे ओरिजिनल वीडियो के ऊपर लेयर में रख दिया है तो ये वीडियो जो है, जो हमारा नीचे वाला फुटेज है वो दिखाई नहीं देगा। तो हमें इस फुटेज को थोड़ा छोटा करना है तो छोटा करने के लिए हम यहाँ पे स्केल में जा सकते हैं। स्केल को हम कम कर देंगे तो हमारा ये जो फुटेज है यहाँ पे छोटा हो जाएगा। तो हम हमारे जो नीचे वाला लेयर का वीडियो है, ओरिजिनल वीडियो है, उसको हम देख पाएंगे। अगर इस वीडियो का जो फुटेज है अगर हमें पोजीशन चेंज करना है तो हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, मैनुअली भी हम डाटा यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। हम माउस बटन को इस स्लाइड करके इसको एडजस्ट कर सकते हैं, लेफ्ट राइट को एडजस्ट कर सकते हैं। स्केल को चेंज करना है तो हम और छोटा बड़ा यहाँ पे कर सकते हैं। अगर जहाँ पे भी आपको इस फुटेज को रखना है तो आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। स्केल के अंदर हमें और दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यूनिफॉर्म स्केल। अभी यूनिफॉर्म स्केल में हम चेंज कर रहे थे, अगर हम यूनिफॉर्म स्केल ऑप्शन को अनटिक कर देंगे तो हम देखेंगे ये जो स्केल चेंज हुआ है इसका जो एस्पेक्ट रेशियो है वो मेंटेन नहीं हो रहा है। विड्थ को चेंज करना चाहेंगे तो सिर्फ यहाँ पे विड्थ चेंज होगा, अगर हम हाइट को चेंज करना चाहेंगे तो यहाँ पे सिर्फ हाइट ही चेंज होगा। तो यहाँ पे हमारे एस्पेक्ट रेशियो जो है वीडियो का ओरिजिनल एस्पेक्ट रेशियो यहाँ पे मेंटेन नहीं होगा। तो बेटर है कि हम यूनिफॉर्म स्केल में इसको रखें और इसका जो एस्पेक्ट रेशियो है वो मेंटेन करें। यहाँ पे हमें और भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, rotation, anchor point, anti flicker points, opacity change करना है तो वहाँ पे भी हम कर सकते हैं। यहाँ पे हमें जो मास्क का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, अलग-अलग ऑप्शन हमें यहाँ पे मार्किंग का ऑप्शन मिल जाएगा, जो हम आने वाले एडवांस वीडियो के अंदर डिटेल्स में बात करेंगे। अभी हम देखेंगे कैसे हम हमारे फुटेज को फास्ट कर सकते हैं, फुटेज का जो ड्यूरेशन है उसको कम कर सकते हैं और हमारे फुटेज को कैसे स्लो कर सकते हैं, स्लो मोशन में कैसे हम हमारे फुटेज को बना सकते हैं। तो इसके लिए मान लीजिए जो हमारा मेन फुटेज है वहाँ पे हम उस वीडियो को पहले हमें ट्रिम करना है, स्प्लिट करना है, हम स्प्लिट कर देते हैं क्योंकि अभी हमने इसको अनलिंक कर दिया था तो सिर्फ वीडियो वाला पोर्शन ही स्प्लिट हो रहा है, तो हमें ये चीज़ ध्यान रखना ज़रूरी है। हम मान लीजिए यहाँ से लेके यहाँ तक हमें हमारे वीडियो को फास्ट करना है। इस एरिया पे जो हमारा मेन वीडियो है इस वीडियो के इस एरिया पे हमें वीडियो को फास्ट करना है। तो हम क्या कर सकते हैं, पहले सिलेक्शन बटन पर सिलेक्ट करेंगे, इस एरिया को सिलेक्ट करने के बाद हम राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें स्पीड ड्यूरेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। स्पीड ड्यूरेशन पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने स्पीड ड्यूरेशन का जो एक बॉक्स है ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हम हमारे स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हमें हमारे स्पीड को बढ़ाना है तो हम इसको 500 कर देते हैं, ओके करेंगे। ओके करने के बाद देखेंगे जो हमारा फुटेज अभी इतना सेकंड तक चल रहा था, अभी इतने सेकंड में वो फुटेज चल जाएगा। उसके हिसाब से हम हमारे जो साउंड है उसको भी हमें चेंज करना पड़ेगा, टाइम चेंज करना पड़ेगा। 500 हमने यहाँ पे कर दिया था तो हम ये 500 कर दिए और इसको क्लिक करके हम डिलीट बटन को प्रेस करेंगे तो ये हमारे लेफ्ट हैंड वाले फुटेज से मर्ज हो जाएगा। तो अभी हम देखेंगे जो हमारा इस एरिया का फुटेज है वो हमारा बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो चुका है। हम प्ले करके देखेंगे बहुत ही ज़्यादा फास्ट यहाँ पे हो चुका है। अभी हम देखेंगे कैसे हम हमारे वीडियो के स्पीड को कम कर सकते हैं। स्लो मोशन में हम हमारे वीडियो को चेंज कर सकते हैं। हम वीडियो के इस पोर्शन में पहले स्प्लिट कर देते हैं, इतना पोर्शन को हमें स्प्लिट करना है। लेकिन क्या होगा, अभी हमारे इस वीडियो के राइट हैंड साइड में कोई भी ब्लैंक स्पेस नहीं है, तो हमें सबसे पहले यहाँ पे स्पेस क्रिएट करना पड़ेगा। सिलेक्शन टूल पे क्लिक करेंगे। सिलेक्शन टूल का काम ही है कि हम फुटेज को अगर सिलेक्ट करना है तो हमें इस सिलेक्शन टूल को यहाँ पे क्लिक करना है। करने के बाद हम फुटेज को थोड़ा मूव कर देते हैं। फुटेज को क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, स्पीड एंड ड्यूरेशन पे जाएंगे। यहाँ पे हम हंड्रेड की जगह पे फिफ्टी कर देंगे। फिफ्टी करने के बाद ओके करेंगे तो हम देखेंगे जो हमारा फुटेज पहले यहाँ पे था ये डबल हो चुका है। मीन्स ये जो स्पीड है उसका स्पीड जो है यहाँ पे कम हो चुका है, टाइम ज़्यादा हो गया है। मीन्स हमारा जो वीडियो का फुटेज है यहाँ पे स्लो मोशन में आएगा। ऑडियो पे क्लिक करते हैं, राइट पे क्लिक करते हैं, स्पीड ड्यूरेशन पे क्लिक करने के बाद हंड्रेड को हम फिफ्टी कर देते हैं, ओके करते हैं। ओके करने के बाद हम इस फुटेज को यहाँ पे ब्लैंक स्पेस पे क्लिक करके राइट क्लिक करके रिपल डिलीट कर देते हैं। प्ले करके देखेंगे हमारा फुटेज जो है यहाँ पे देखिए बहुत ही स्लो में चल रहा है। कैसे हम हमारे वीडियो के अंदर हमारा लोगो जो है ऐड कर सकते हैं। लोगो ऐड करने के लिए हम हमारे इमेज में जाएंगे। अगर आपका लोगो ऑलरेडी बना हुआ है तो आप वहाँ से यहाँ पे इंपोर्ट कर लीजिएगा। और इसके बाद अगर हमें हमारे लोगो को ऐड करना है तो हम इस लोगो को, कोई भी एक लोगो जो भी है, ये ये लोगो है, मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ, ये हमारा लोगो आ गया है, हमारे सोर्स मॉनिटर पे दिखाई दे रहा है। हम इस लोगो को हमारे टाइमलाइन पे लेके आएंगे। जहाँ से जहाँ तक आपको लोगो को रखना है वहाँ पे आप इसको चेंज कर सकते हैं। इसका टाइमिंग को हम माउस बटन से बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। इसका पोजीशन जो है हम सिलेक्ट करके इसको एडजस्ट कर सकते हैं। हम देखेंगे हमारा लोगो का साइज जो है बहुत बड़ा है तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद इफेक्ट में जाके हम इसका जो स्केल है उसको हम छोटा कर देंगे। स्केल छोटा करने के लिए हमने देखा है कि स्केल का ऑप्शन हमें यहाँ पे दिखाई देगा। हम हंड्रेड को यहाँ पे एट कर देते हैं तो हमारा लोगो जो है यहाँ पे आ गया है। और इसका पोजीशन अगर चेंज करना है तो हम इसको माउस बटन से मूव कर सकते हैं, ऊपर करके इस कोने में हम रख देंगे। म्यूज़िक को ऐड करने के लिए हम हमारे ऑडियो फोल्डर से कोई भी एक म्यूज़िक को हमारे टाइमलाइन पे लेके आएंगे। ऑडियो को यहाँ पे ड्रॉप कर दिया है और हमारा जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है यहाँ पे आ चुका है। हमारे ओरिजिनल वीडियो के साथ हमारा जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है वो भी प्ले हो रहा है। लेकिन अगर आपको आपका जो बैकग्राउंड म्यूज़िक का साउंड कम करना है तो आप सिंपल तरीका है कि ये जो की फ्रेम आपको नज़र आ रहा है उसको क्लिक करके आप सीधा नीचे कर देंगे तो इसका साउंड जो है यहाँ पे हम देखेंगे यहाँ पे दिखाई दे रहा है D V minus forty four point eight. उसको एडजस्ट करके आप आपके जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है उसके जो साउंड है उसको कम कर सकते हैं। जो डिफ़ॉल्ट है ज़ीरो पे रहता है और आप ऊपर ले लेंगे वो साउंड बढ़ जाएगा, अगर नीचे कर देंगे इसका साउंड जो यहाँ पे कम हो जाएगा। अगर आप ये चाहते हो कि आपका जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है आपके वीडियो के अलग-अलग जगह पे अलग-अलग जो वॉल्यूम हो, तो आपको यहाँ पे की फ्रेम ऑप्शन को यूज़ करना पड़ेगा। की फ्रेम ऑप्शन को यूज़ करने का अलग-अलग तरीका है। मैं सिंपल तरीका यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। आपका यहाँ पे जो पेन टूल है, ये जो आपका पेन टूल है, पेन टूल को क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये जो हमारा की फ्रेम है वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे एक पॉइंट क्रिएट हो चुका है। अब मान लीजिए यहाँ से लेके यहाँ तक हमारे जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है उसको कम करना है, तो हम यहाँ पे दो पॉइंट क्रिएट कर लिया। ऐसे ही आप अलग-अलग जगह पे पॉइंट क्रिएट कर सकते हैं उस साउंड को मेंटेन करने के लिए, एडजस्ट करने के लिए। इसके बाद हम हमारे उस पॉइंट को क्लिक करके हमारे साउंड को कम कर सकते हैं। तो हम देखेंगे इस एरिया पे हमारा साउंड कम हो चुका है और धीरे-धीरे यहाँ पे बढ़ेगा। फिर यहाँ से हमारा साउंड ओरिजिनल पोजीशन में आ जाएगा। फिर इस पॉइंट को हम कम कर सकते हैं और इस पॉइंट को हम बढ़ा सकते हैं। ऐसे ही हम पॉइंट को सिलेक्ट करके अलग-अलग वीडियो के अलग-अलग जगह पे हम हमारे बैकग्राउंड म्यूज़िक के साउंड को कंट्रोल कर सकते हैं। आप कंट्रोल बटन प्रेस करके भी ये जो पॉइंट हमने क्लिक किया है उसको क्रिएट कर सकते हैं। हम कंट्रोल बटन पे प्रेस करेंगे। कंट्रोल बटन पे प्रेस करने के बाद अगर हमें हमारे जो की फ्रेम लाइन है उसको क्लिक करेंगे, मैंने कंट्रोल बटन प्रेस कर दिया है, करने के अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये पॉइंट जो है आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम कंट्रोल प्लस माउस के लेफ्ट बटन प्रेस करके भी ये पॉइंट क्रिएट कर सकते हैं और हमारा जो पेन टूल है उसको यूज़ करके भी हम हमारे जो की फ्रेम के जो पॉइंट्स है उसको हम यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। टेक्स्ट को ऐड करने के लिए हम दो प्रोसेस को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमें एक टेक्स्ट का आइकन दिखाई देगा, टाइप टूल। टाइप टूल को क्लिक करने के बाद हम हमारे वीडियो के ऊपर जहाँ पे भी हमें टेक्स्ट को ऐड करना है वहाँ पे क्लिक करेंगे और हम जो भी लिखना चाहे हम यहाँ पे लिख सकते हैं। अगर हम इस टाइप टूल के ऊपर माउस बटन से होल्ड करके रखेंगे तो यहाँ पे हमें एक वर्टिकल टाइप टूल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर हमें वर्टिकली टेक्स्ट को लिखना है तो हम वर्टिकली भी यहाँ पे टेक्स्ट को लिख सकते हैं। शॉर्टकट की यूज़ करके भी हम हमारे जो टेक्स्ट है, टाइटल है, उसको लिख सकते हैं। जहाँ पे हमें हमारे टेक्स्ट को रखना है वहाँ पे हम हमारे प्ले हेड को लेके आएंगे। इसके बाद हम कंट्रोल टी बटन प्रेस करेंगे तो और एक टेक्स्ट यहाँ पे जो ऐड हो जाएगा। हम इस टेक्स्ट को हमारे हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद हम एफेक्ट्स में जाएंगे। एफेक्ट्स में जाने के बाद हमें यहाँ पे एफेक्ट्स कंट्रोल का बॉक्स मिल जाएगा। वहाँ पे हमें इस टेक्स्ट का जो स्केल है, स्केल चेंज करने के लिए ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसका जो पोजीशन है हम पोजीशन चेंज कर सकते हैं जैसे हम हमारे फुटेज के ऊपर किया था। हम इस टेक्स्ट का जो स्टाइल है, जो फॉन्ट है, फॉन्ट को भी हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। इस टेक्स्ट का अगर अलाइनमेंट हमें चेंज करना है तो हम यहाँ पे अलाइनमेंट चेंज कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं।
लेफ्ट राइट सेंटर में कर सकते हैं। अगर हमें दो लेटर के बीच में गैप को कम ज़्यादा करना है तो हम यहाँ पे कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन है, आप इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहाँ पे हम देखेंगे अपीयरेंस के अंदर अगर फ़ॉन्ट का कलर जो है वाइट है, हम इसको अगर चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद कोई भी कलर को हम सिलेक्ट करके ओके करेंगे तो फ़ॉन्ट का कलर यहाँ पे चेंज हो जाएगा। अगर हम चाहें तो कलर को पिक करके भी हम हमारे फ़ॉन्ट के कलर को चेंज कर सकते हैं। पिकर पे क्लिक करेंगे, कोई भी कलर यहाँ पे आप जो भी कलर आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन के ऊपर आप कुछ भी कलर यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। क्लिक करते हैं तो हमारा जो फ़ॉन्ट का कलर है यहाँ पे चेंज हो चुका है। अगर हम स्ट्रोक देना चाहेंगे तो स्ट्रोक दे सकते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट वाइट है। अगर हमें पिकर में क्लिक करके कलर चेंज करना है तो हम कर सकते हैं। टेक्स्ट के बैकग्राउंड ऐड करना है तो बैकग्राउंड भी यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अभी हम देखेंगे कैसे हम हमारे एडिटेबल वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। एक्सपोर्ट करने के लिए हम फाइल में जाएंगे, फाइल पे क्लिक करेंगे, एक्सपोर्ट पे जाएंगे और मीडिया पे जाके मीडिया पे क्लिक करेंगे। शॉर्टकट की जो है control plus M button press करके भी हम हमारे वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। एक्सपोर्ट करने के लिए हमारे सामने एक्सपोर्ट सेटिंग का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। ये हमारा आउटपुट है, प्रीव्यू है, हमें यहाँ पे प्रीव्यू दिखाई देगा। हम इसको, इसका साइज जो है यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हैं। प्रीव्यू एरिया का जो मेन फॉर्मेट है एच पॉइंट टू सिक्स फोर है, हम चाहे तो इसको चेंज कर सकते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट यही रहता है। इनिशियली आपको कोई भी चीज़ को यहाँ पे चेंज करने का ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे ऑप्शन हैं, बहुत सारे सेटिंग हैं जो हम आने वाले वीडियो में टाइम टू टाइम बात करते रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमने कुछ चेंज नहीं किया। इनिशियली आपको कुछ चेंज करने का यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट फॉर्मेट को चेंज कीजिए एच पॉइंट टू सिक्स फोर और आउटपुट नेम आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आउटपुट कहाँ पे आएगा आपका लोकेशन यहाँ पे दिखाई देगा और यहाँ पे आप एक्सपोर्ट पे क्लिक कीजिए। एक्सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद आपका वीडियो जो है ऑटोमेटिक एक्सपोर्ट होना शुरू हो जाएगा और आपका वीडियो जो है तैयार हो जाएगा। उम्मीद है वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। कोई भी कमेंट हो, कोई भी क्लैरिफिकेशन आपको चाहिए, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आने वाले पार्ट के अंदर हम premiere pro के अंदर आने वाले और भी बहुत सारे एडवांस ऑप्शन के बारे में डिटेल्स में बात करने वाले हैं, तो देखते रहिए Digital Express.